bazaar style retail limited और स्टाइल बाजार, ये कंपनी अपना ipo लेकर आ रही है, मेन लाइन कैटेगरी में अपना ipo लेकर आ रही है। जानते हैं इस कंपनी के बारे में एंड इसके आने वाले ipo के बारे में। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले जानते हैं इस कंपनी के बारे में। बाजार स्टाइल रिटेल लिमिटेड और स्टाइल बाजार, ये कंपनी एक वेस्ट बंगाल बेस्ड कंपनी है, 2013 से इस बिजनेस में है एंड ये कंपनी रिटेल सेक्टर में ऑपरेट करती है। I mean आपने पुराना वाला बिग बाजार देखा होगा, नया वाला रिलायंस ट्रेंड देखा होगा, ऐसे ही आपने विशाल मेगा मार्ट देखा होगा, we to retail देखा होगा। I mean ये कंपनी इन कंपनीज की एक किस्म से टू कॉपी है। तो बेसिकली ये कंपनी बहुत बड़े-बड़े आउटलेट्स ऑपरेट करती है, जहां पर ये कंपनी मेन से रिलेटेड अपैरल बेचती है, फीमेल से रिलेटेड अपैरल बेचती है, किड्स से रिलेटेड अपैरल्स बेचती है, एंड हाउसिंग की जो बेसिक नीड्स होती हैं उन प्रोडक्ट्स को भी बेचती है। ऐसे ही ये कंपनी ब्यूटी प्रोडक्ट्स बेचती है एंड साथ ही साथ ये कंपनी टॉयज एंड स्टेशनरी से रिलेटेड प्रोडक्ट्स भी बेचती है। एंड जो इस कंपनी के शोरूम्स हैं, जो इस कंपनी के आउटलेट्स हैं, वो देखने में कुछ इस तरह से दिखते हैं। एंड अगर कोई कस्टमर, आपके और मेरे जैसे लोग, अगर वो इस कंपनी के आउटलेट में विजिट करते हैं, इस कंपनी के शोरूम में विजिट करते हैं, तो वो particular customer on an average one thousand forty rupees का सामान परचेज करता है। ये जो एवरेज परचेज साइज है ये काफी अच्छा माना जाता है इस तरह की कंपनीज के लिए। सो बेसिकली जो ये कंपनी है, जो इस कंपनी के आउटलेट्स होते हैं, जो ये बड़े-बड़े आउटलेट्स होते हैं, वहां पर आपको वेराइटीज ऑफ प्रोडक्ट्स मिलते हैं। बट जो इस कंपनी की मेजोरिटी सेल है वो अपैरल सेल के थ्रू आती है। I mean apparel sale के थ्रू इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू का अप्रोक्सीमेटली 84% आता है एंड अप्रोक्सीमेटली 16% रेवेन्यू इस कंपनी के बाकी प्रोडक्ट्स को बेचकर आती है। अब सी जो ये कंपनी है, जिस तरह के बिजनेस में ये कंपनी है, जो भी इस तरह की कंपनियां होती हैं वो एक साइज अचीव करने के बाद वो कंपनियां क्या करती हैं, वो कंपनियां अपने ब्रांड नेम के अंदर भी सामान बेचना शुरू कर देती हैं। एंड इस तरह की जो कंपनियां होती हैं उनको एक एडवांटेज होता है दैट वो कंपनियां अपने प्रोडक्ट की प्राइसिंग कुछ इस तरह से लगती हैं दैट जो कस्टमर्स होते हैं ज्यादातर केसेस में वो इन्हीं कंपनीज के ब्रांड्स को परचेज करते हैं एंड इनको हम बोलते हैं प्राइवेट लेबल्स। तो जो ये इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू है अप्रोक्सीमेटली 38% रेवेन्यू वो इस कंपनी के प्राइवेट लेबल्स के थ्रू आती है। वो ब्रांड्स जो इस कंपनी के खुद के ब्रांड्स हैं उनकी सेल के थ्रू आती है। एंड अगर हम इस कंपनी की मेजोरिटी रेवेन्यू देखें तो इस कंपनी की मैक्सिमम रेवेन्यू वो वेस्ट बंगाल स्टेट से आती है। अब सी जिस तरह के बिजनेस में ये कंपनी है, जिस तरह का काम ये कंपनी करती है, इस तरह की बहुत सारी कंपनियां ऑलरेडी मार्केट में लिस्टेड हैं एंड उन कंपनीज ने अपने इन्वेस्टर्स को काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, because जो ये बिजनेस मॉडल है ये आज की डेट में बहुत बढ़िया बिजनेस मॉडल माना जाता है। एंड यही रीजन है दैट ये कंपनी अपना ipo मोर देन 2900 करोड़ रुपीस की वैल्यूएशन पर लेकर आ रही है। बट जो ये इस तरह की कंपनियां होती हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा कंसर्निंग फैक्टर होता है एंड वो होता है इस तरह की कंपनीज का डेट। I mean big बाजार क्यों डूबा? बिग बाजार डूबा अपने डेट की वजह से। इस कंपनी के फाइनेंशियल्स में भी बहुत ज्यादा डेट है जिसको कम करने के लिए ये कंपनी अपना ipo लेकर आ रही है। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले हम इस कंपनी के फाइनेंशियल्स देख लेते हैं।
एंड उसमें भी हम सबसे पहले इस कंपनी का एसेट बेस देखते हैं। आई मीन मार्च 2022 में इस कंपनी का जो टोटल एसेट बेस था वो था 754 करोड़ रुपीस का। अगले साल ये बढ़कर 867 करोड़ रुपीस पर पहुंच गया है। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी का टोटल एसेट बेस ये 1165 करोड़ रुपीस को क्रॉस कर गया है। रेवेन्यू भी इस कंपनी कंटिन्यूसली बढ़ती जा रही है। आई मीन मार्च 2022 में इस कंपनी की रेवेन्यू थी 561 करोड़ रुपीस की। अगले साल ये बढ़कर अप्रोक्सीमेटली 800 करोड़ रुपीस को टच करने वाली थी, 794 करोड़ रुपीस तक पहुंची थी। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू इन 982 करोड़ रुपीस तक पहुंच गई है। I mean almost 1000 crore rupees के मार्क को इस कंपनी की रेवेन्यू टच करने वाली थी। And we can expect that financial year 24-25 ये company more than 1000 crore rupees की रेवेन्यू पर क्लोज करेगी। पहले ये कंपनी एक लॉस मेकिंग कंपनी थी, अब ये कंपनी प्रॉफिट में भी आ गई है। आई मीन मार्च 2022 में इस कंपनी को लॉस हुआ था 80 लाख रुपीस का। अगले साल इस कंपनी ने 50 लाख रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया था। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी ने 2 करोड़ रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया है। अब सी अगर हम इस कंपनी की रेवेन्यू देखें एंड इस कंपनी के प्रॉफिट के साथ उसको कंपेयर करें तो हम ये इजीली बोल सकते हैं दैट ये भी पॉसिबल है दैट इस कंपनी ने स्टिल लॉस किया हो, बट अभी ये कंपनी अपना प्रॉफिट दिखा रही है। Because 700 800 crore rupees की रेवेन्यू में दो ढाई करोड़ रुपए का प्रॉफिट दिखाना ये बहुत बड़ी बात नहीं है। बट जो ये बिजनेस होता है ये बहुत अच्छा माना जाता है cash generation point of view से, because जो भी कस्टमर आपके यहाँ विजिट करते हैं वो आपकी दुकान से बाहर निकलने से पहले आपको कैश पेमेंट कर देते हैं। एंड यही रीजन होता है दैट जो इस तरह की कंपनियां होती हैं वो अपने ऑपरेशन में पॉजिटिव कैश जनरेट कर रही होती हैं। एंड ये कंपनी भी ऐसा कर रही है। आई मीन मार्च 2022 में इस कंपनी ने अपने ऑपरेशन से कैश जनरेट किया था 15 करोड़ रुपीस के आसपास। अगले साल ये बढ़कर 33 करोड़ रुपीस के आसपास पहुंच गया है। एंड मार्च 2024 में इस कंपनी ने अपने ऑपरेशन से 111 करोड़ रुपीस का कैश जनरेट किया है। ये बहुत अच्छी बात मानी जाती है इस तरह की कंपनीज के लिए। बट आज की डेट में इस कंपनी के ऊपर मोर देन 178 करोड़ रुपीस की बोरोविंग है। ये थोड़ा सा कंसर्निंग है because आप इस कंपनी की बोरोविंग को देखो एंड इस कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी को देखो तो आपको ये डिफरेंस साफ साफ नजर आएगा दैट ये कितना बड़ा कंसर्निंग फैक्टर है। बिकॉज ये कंपनी एक किस्म से प्रॉफिट तो कमा नहीं रही है, बट डेट इस कंपनी के ऊपर बहुत ज्यादा है। एंड अगर आपको डेट रिपे करना है तो प्रॉफिट तो कमाना पड़ेगा ना, तभी होगा वो। एंड ये बात इस कंपनी की मैनेजमेंट ने I am pretty sure recognise करी होगी दैट हमको अपना डेट कम करना है, अदरवाइज ये कभी भी हमारे लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकता है। एंड इसीलिए ये कंपनी अपना ipo लेकर आ रही है। हाँ, इस कंपनी के मार्जिन के बारे में भी बात कर लेते हैं। आई मीन ये कंपनी 33.51% के ग्रॉस मार्जिन पर ऑपरेट कर रही है। ये कंपनी 14.61% के एबिटा मार्जिन पर ऑपरेट कर रही है। 2.23% इस कंपनी के पैट मार्जिन हैं, 10.74% इस कंपनी की रिटर्न ऑन इक्विटी है एंड 18.39% इस कंपनी की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है।
सी, इस कंपनी के gross margin and EBITDA margin वो एक एक्सेप्टेबल रेंज में है and I am pretty sure इस कंपनी के ipo के बाद तो इस कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज होंगे ही होंगे, because इस ipo के थ्रू जो भी पैसे इस कंपनी के पास आएंगे उन पैसों का एक बहुत बड़ा चंक, ऑलमोस्ट सारे के सारे पैसे ये कंपनी यूज करने वाली है अपनी डेट्स की रिपेमेंट के लिए एंड कुछ पैसे ये कंपनी यूज करेगी जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस के लिए, ipo से रिलेटेड एक्सपेंसेस के लिए। तो जो ये इस कंपनी का टोटल ipo साइज है ये है 834.68 करोड़ रुपीस का, 370 से 389 रुपीस का प्राइस बैंड है, 38 शेयर्स का लॉट साइज है एंड इस हिसाब से जो आपकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट होगी वो होगी 14,782 रुपीस। थर्टीएथ अगस्त को ipo ओपन होगा, थर्ड सितंबर को ipo क्लोज हो जाएगा एंड सिक्स सितंबर को इस कंपनी की बोथ बीएसई एंड एनएसई में लिस्टिंग होगी। तो अब क्वेश्चन आता है, क्या आपको इस कंपनी के ipo को सब्सक्राइब करना चाहिए या नहीं? मैं तो बोलूंगा अगर आपके पास क्वेश्चन है तो आपको बिल्कुल ट्राई करना चाहिए, because जो ये कंपनियां हैं ये कंपनियां बहुत अच्छी कंपनियां मानी जाती हैं। इस ipo की वजह से इस कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन एकदम से चेंज हो जाएगी एंड जो ये इस कंपनी का बिजनेस मॉडल है वो काफी बढ़िया है एंड ये एक ग्रोइंग कंपनी है। एंड माइंड it, पिछले 3-4 सालों में ये कंपनी अपने सेक्टर में इंडिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग कंपनीज में से एक है। तो अगर आपको इस तरह की कंपनी में इन्वेस्ट करने की अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो आपको ट्राई तो जरूर करना चाहिए। ipo में अलॉटमेंट मिले नहीं मिले ये आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है। बट अगर आपको ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है that ipo के बाद अगर इस तरह की कंपनी का आपको शेयर ipo प्राइस से नीचे खरीदने को मिले तो फिर आपको वो अपॉर्चुनिटी बिल्कुल नहीं मिस करनी चाहिए। हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.